Hi everyone, Bihar paramedical admission 2024 के लिए first round seat allotment result जारी कर दिया गया है 30 अक्टूबर को ही। अब आप लोग को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है, जिसके लिए भी डेट यहाँ पर निर्धारित कर दिया गया है, जो कि यहाँ पर है 9 नवंबर से लेकर 14 नवंबर के बीच आप लोग को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है। और आप लोग को किस डेट में जाना है वो निश्चित डेट जो आप लोग first round seat allotment result download किए होंगे उसी के नीचे में आपको जो है दो डेट लिखा हुआ होगा। अगर आपको 9 नवंबर के आया होगा तो 9 और 10 दोनों डेट लिखा होगा, तो किसी भी एक डेट में आप लोग जा सकते हैं। ऐसा नहीं कि 9 नवंबर को ही जाना है, 10 भी लिखा है तो 10 को भी आप लोग जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप लोग 10 तक नहीं जाते हैं तब प्रॉब्लम होगा, क्योंकि वहाँ पर अगर एब्सेंट लिखा जाता है तो फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा। आगे और इस पर हम वीडियो में चर्चा करेंगे। और बहुत सारे स्टूडेंट जो है अपग्रेडेशन किए होंगे और कुछ स्टूडेंट जो है अपग्रेडेशन नहीं किए होंगे और डाउनलोड कर लिए होंगे, तो अब आपका अपग्रेडेशन कैसे होगा वो भी बातें इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि सर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या जो है, जो है डॉक्यूमेंट लेकर जाना चाहिए जिससे कि तुरंत जो है वेरीफाई यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाए। तो मैं इसके लिए आप लोग के लिए जो है पूरी डॉक्यूमेंट का लिस्ट जो है लेकर आए हैं और ऐसा नहीं है कि हम वैसे ही लिख दिए हैं, हम खुद ब खुद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए गए हैं और 2-3 साल का इस, इसका हम मेरे पास एक्सपीरियंस है, तो उस आधार पर हम आपको बताए हैं। और एक दिन नहीं दो-दो दिन हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए गए हुए हैं। तो पूरी हम जो है चार्ट लेकर आए हैं क्या-क्या आपको लेकर जाना चाहिए, तो एक एक करके हम आपको बताएंगे, तो आप वीडियो में बने रहिए। उससे, उससे पहले कुछ और हम आपसे बातें करते हैं। तो जिनको फर्स्ट राउंड में जो है कॉलेज और कोर्स मिल गया है वे बच्चे तो अच्छे हैं और उनके लिए तो अच्छा ही है, लेकिन कुछ बच्चे को जो है कोर्स और कोई भी कॉलेज नहीं मिला है तो उनके लिए भी मौका अभी भी है, जो कि second round provisional seat allotment result जारी होना है, जो कि 21 नवंबर को जारी होगा। तो इसके लिए आप लोग को कोई भी चेंजिंग करने का ज़रूरत नहीं है, ना तो आप चेंज कर पाएंगे। पैरामेडिकल वाले के लिए कोई चेंज करना नहीं पड़ता है, वो खुद ब खुद सेकेंड राउंड जैसे ही आएगा तो सिर्फ आपको चेक करना है कि सेकेंड राउंड में आपका नाम आया है या नहीं। तो इसके लिए आपको जो है इक्कीस नवंबर डेट रखा गया है और अगर आपका जो है सेकेंड राउंड में आता है तो उसके आधार पर जो है आप लोग को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है 22 नवंबर से लेकर 27 नवंबर के बीच करवा लेना है। और इसके बाद भी अगर आपका नहीं नाम आता है तो इसके बाद भी जो है मॉपअप राउंड जो है आता है, जिसको आप लोग थर्ड राउंड भी बोल सकते हैं। वैसे मॉपअप राउंड ही इसका नाम बेस्ट है। तो मॉपअप राउंड भी पिछले साल से आने लगा है, तो मॉपअप में भी आप लोग को जो है कोर्सेस मिलने का बहुत ही चांस रहता है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट जो है एडमिशन नहीं भी लेते हैं सेकेंड राउंड तक इंतज़ार करते हैं कि कोई अच्छा कॉलेज मिले या अच्छा कोर्स मिले, तो नहीं भी लेते हैं तो उस उस स्थिति में जो है अच्छे अच्छे कोर्स भी अवेलेबल मॉपअप में भी रहता है। अब बच्चों बात कर लेते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना चाहिए, क्या पैसा लेकर जाना चाहिए, सारा कुछ हम आपको बताते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो है कमेंट करके पूछे थे कि सर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पैसा लगेगा, क्या लगेगा। तो आइए अब तो बच्चों सबसे पहले हम आपको क्लियर कर देते हैं पैसा के विषय में। तो पैसा आपको कुछ भी नहीं लगेगा, यानी कि पैसा आप लोग को जो है जीरो लगने वाला, यानी कोई पैसा आप लोग को नहीं लगेगा। बिल्कुल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई पैसा नहीं लगता है। पैसा कब लगेगा तो आपको जब कॉलेज से कॉल आएगा, यानी वेरिफिकेशन के बाद एक महीना डेढ़ महीना के बाद जब कॉल आता है तो उस समय आपको पैसा लगता है। तो उस विषय में भी हम आपको वीडियो बनाएंगे, तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिए। जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, क्योंकि ये अपना भाई का ही चैनल है और मैं वीडियो बस आप लोग के लिए जो है हेल्प के लिए बनाते हैं। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं क्या-क्या आपको लेकर जाना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर हम लिखे हुए हैं फर्स्ट राउंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो देखिए यहाँ पर पहला जो आपको डॉक्यूमेंट जो है लेकर जाना है वो first round seat allotment letter, जो जो यानी कि अभी जो डाउनलोड आप लोग किए हैं 30 अक्टूबर से जो डाउनलोड हो रहा है, तो वही जो है आपको 3 कॉपी कराना है। ये आपको ध्यान से सुनिएगा, जो 3 लिखे हैं ना बड़ा इंपॉर्टेंट है। 3 कॉपी आप लोग करा कर जाइएगा, नहीं तो फिर से वहाँ पर कराइएगा तो बहुत जो है टाइम लगता है। और टाइम लगने का बाद हम आपको बता देते हैं कि अगर आप लोग इतना चीज़ अगर करके नहीं जाते हैं तब आपका एक दिन में नहीं होगा वेरिफिकेशन। आगे हम आपसे चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं डॉक्यूमेंट में क्या क्या लगेगा। तो सबसे पहले आपको first round seat allotment letter का 3 कॉपी लेकर जाना है, रैंक कार्ड का 2 ले जाना है, एडमिट कार्ड जो डी सी ई सी है यानी आपको जो पैरामेडिकल का जो एडमिट कार्ड है उसका 2 कॉपी करा लीजिए, काउंसलिंग कम चॉइस यानी जो काउंसलिंग किए होंगे उनका भी 2 जो है कॉपी करा लीजिए। Part A part B form मिलता है, ये इस पर वीडियो हम बहुत डिटेल में बनाए हैं। ये फॉर्म कैसे भरना है, कहाँ से मिलेगा, तो ये आपको जो है बी सी ई सी ई का साइट पर मिलता है। और कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इसको भरना है, इसको आप लोग ज़रूर से घर से भर कर जाइए। नहीं घर से भर कर जाइएगा तो एक दिन में वेरिफिकेशन नहीं होगा, शाम हो जाएगा। और हम आपको बताते हैं अब हम डिटेल में, जैसे कि अगर आप लोग ये दो जो फॉर्म है, एक Chrck Slip फॉर्म और part A part B form, अगर ये दो फॉर्म आप लोग नहीं भर के जाइएगा तो बहुत सारे बच्चे का भरने के लिए नहीं आता है। तो इस पर हम वीडियो पूरे बनाए हैं, आप लोग मेरे चैनल में जाकर भी खोज सकते हैं, नहीं तो ये वीडियो का जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये दोनों जो है कैसे भरना है, कहाँ से डाउनलोड करना है, वो सारा वीडियो का हम जो है लिंक डाल देंगे, जिससे कि आप लोग को आसान हो जाएगा। क्योंकि अगर आप लोग ये भर के जाते हैं ना तो हम आपको जो है वादा करते हैं कि ये घंटा में आपका पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अगर नहीं भरते हैं तो आपको एक दिन में भी नहीं होगा, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं कि ये कुछ उसको देखते हैं, कुछ उसको देखते हैं, क्या उसमें भरा है, इसमें क्या भरा है, रैंक कहाँ भरेगा, मतलब बहुत सारा भरने का चीज़ होता है। तो वो जो है इधर उधर देखते देखते ना लगभग एक घंटा तो बच्चे सोचते हैं कि क्या क्या लग रहा है, कहाँ जमा हो रहा है, इस पर खोजते खोजते एक घंटा गुजार देते हैं। दस बजे से खुलता है यानी ग्यारह बज गया, फिर एक घंटा में जो है फॉर्म कहाँ मिलेगा, कैसे भरना, एक घंटा ये ले लिया यानी दो घंटा, फिर डॉक्यूमेंट कैसे अरेंज करना है, कितना डॉक्यूमेंट क्या लग रहा है, यानी दो तीन घंटा इसी में ले लेता है। यानी कि आपका जो है लगभग दो बज जाता है। और दो से पाँच के बीच में हम आपको बताते हैं इतना भीड़ होता है, इतना भीड़ होता है कि बता ही नहीं सकते। आप लोग खुद जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कराने जाइएगा तो आप लोग देखिएगा, फिर बच्चे जो है पाँच बजे तक लाइन लगता है, दो बजे से पाँच बजे, क्योंकि इतना बच्चे ही हो जाते हैं, क्योंकि इस टाइम तक जो दो से पाँच के बीच में जो है सभी बच्चे फॉर्म भर लेते हैं, क्योंकि अब अब ऐसा थोड़ी है कि नहीं कोई भर पाएगा, तो दो से पाँच के बीच में सभी बच्चे भर लेते हैं। एक बार जो है जाम लगता है वहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए। अगर आप लोग भर के जाइएगा तो जैसा ही दस बजे जाइएगा सारा कुछ आपके पास डॉक्यूमेंट होगा नहीं, ग्यारह बजे तक आपका सब कुछ हो जाएगा, साढ़े ग्यारह बजे तक आप लोग छुट्टी हो जाएगा, आराम से घर आ जाइएगा। तो इसीलिए हम आपको जो है सजेस्ट करते हैं वीडियो में, और बेहतर से बेहतर मेरे चैनल पर आपको जो है सारा कुछ मिलते रहेगा। तो बात आता है कि Part-A Part-B का फॉर्म का जो है जब आप लोग ये कहाँ मिलेगा, तो आप लोग जब फॉर्म भरे होंगे तो उसी समय आपको दे दिया हो दे दिया गया होगा। अगर नहीं भी दिया है तो भी आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं फिर से। और cheque slip and biometric form भी आप लोग को बी सी ई सी ई का ऑफिशियल वेबसाइट से ही डाउनलोड करना है और उसको भरने के लिए हम वीडियो में बता ही दिए हैं। बाकी आधार कार्ड का आपका दो कॉपी लेकर जाना है। अब देखिए मैट्रिक का डॉक्यूमेंट, तो मैट्रिक का एडमिट कार्ड आपको जो है दो लेकर जाना है फोटो कॉपी, और मार्कशीट भी दो करा लेना आपको फोटो कॉपी, फिर पासिंग सर्टिफिकेट भी आपको लेकर जाना है। और जो बच्चे PMM वाले हैं उनको जो है जो है सी एल सी लगेगा, सी एल सी बोले या S L C school leaving certificate या कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट, यानी जो टेंथ वाला रहता है तो उसको तो एस एल सी ही बोलते हैं, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट। तो आपका जो है लगेगा, यानी कि एस एल सी आपका लगेगा PMM वाले के लिए, यानी जो उसका कोर्स ड्रेसर वगैरह मिलता है, जो PMM पर जो भरे हैं उनको एस एल सी और कैरेक्टर लगेगा। और जो भी बच्चे PM वाले हैं उनको ये दो को जो फाइव सिक्स वाला है ये एक डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा, ये जो है एडमिट कार्ड, मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट और प्रोविजनल माइग्रेशन भी नहीं लगेगा, ये तीन ही आपको लगेगा PMM वाले के लिए, ये मैट्रिक का। बाकी इंटर वाला तो आप लोग के लिए लगवे करेगा, बाकी जो PMM वाले हैं उनको जो है ये इंटर वाले कुछ भी नहीं लगेगा क्योंकि उनका टेंथ पर भराता है। अब आते हैं कि इंटर वाला क्या क्या लगेगा, तो इसमें भी आपको admit card, marksheet, passing certificate. Passing certificate ध्यान दीजिएगा ये दो साल के बाद आता है, जब आप लोग पास कर लेते हैं ना तो ये दो साल के बाद आता है, ये आपको ज़रूरी लेगा, एकदम बिल्कुल लेगा ये।
और प्रोविजनल माइग्रेशन भी जो है कभी-कभी मांगा जाता है, अगर आपके पास नहीं है तो आपके टाइम मिलेगा, आप लोग कॉलेज में भी अपना जमा कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा। और करेक्टर भी आपको मांगा जाता है, नहीं भी है तो बाद में भी आप लोग दे सकते हैं। S L C C L C भी मांगा जाता है। कुछ बच्चे जो है बी ए में एडमिशन करवा लेते हैं तो उनको टी सी काट के मिलता है, तो उससे भी आपका काम हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर ये S L C C L C या टी सी आपके पास उस समय नहीं है तब भी आप लोग बाद में इसको जमा कर सकते हैं। यानी ये तीन चार डॉक्यूमेंट, यानी कोई भी इस समय से डॉक्यूमेंट नहीं है तो बाद में आप लोग जमा कर सकते हैं। वैसा कुछ नहीं है कि आपका ये नहीं होगा वो नहीं होगा, लेकिन आपको प्रेजेंट होना ज़रूरी है, एब्सेंट नहीं लगना चाहिए। अब आ जाता है ये कास्ट और रेसिडेंशियल, ये भी बहुत बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग जो है कास्ट के आधार पर जो है कोई कोई बच्चे छूट लिए हैं, तो जो है कास्ट और रेसिडेंशियल ज़रूरी है, बिहार के निवासी होना चाहिए। बाकी फ़ोटो के बात करें तो बारह आपका फ़ोटो लेकर जाना है। बाकी एक नोट में हम लिखे हैं, ये सब जो मैट्रिक इंटर का जो आप लोग सर्टिफिकेट का जो फोटो कॉपी जो दे रहे हैं उसका ओरिजिनल भी आपको लेकर जाना, यानी ओरिजिनल सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए, उसको भी आपका जमा होगा। अगर आप लोग निकालना चाहें हैं, निकालना चाहते हैं तो कभी भी आप लोग अपने कॉलेज से निकाल सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। तो ये रहा डॉक्यूमेंट जो कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय लेकर जाना है। आप चाहे तो इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपकी मन है, अपना जो है जो भी डॉक्यूमेंट है आप लोग अपना मिला लीजिए। बाकी ये जो दो दो लिखे हैं ना, ये देखिए होता क्या है ना कि हम गए थे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो ये जो है ना फोटोकॉपी का दो फाइल यानी कि दो सेट बनाता है, यानी एक सेट और एक सेट, दो सेट बनाता है। एक सेट आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कॉलेज में रह जाता है और एक सेट आपका कॉलेज, ओरिजिनल कॉलेज जो आपको अलॉट हुआ है वहाँ भेजाता है, भेजा जाता है। तो इसलिए जो है ये लेता है। कभी-कभी जो है क्या होता है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय फोटोकॉपी का एक ही सेट लेता है, दूसरा सेट नहीं लेता है। तो ये दूसरा सेट नहीं भी ले रहा ना, तो आपका जब कॉलेज कॉल करेगा तो उस समय आपको जो है ये सेट लेकर जाना होगा, एक सेट वो आपको। तो फोटोकॉपी करा लीजिए, लेकर जाइए। अगर नहीं भी लेता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय तो फिर भी आपको अपने कॉलेज में जाकर फोटोकॉपी एक सेट जमा करना होता है। तो आपको ये बेस्ट नहीं जाएगा, आप लोग बस करा लीजिए, क्योंकि हम वैसे भी आपको पता होगा कि मैं वीडियो में कुछ वैसा नहीं बोलता हूँ जो कि कुछ यूज का नहीं है, सब कुछ यूज वाले ही बोलते हैं। अब बात आता है कि सर हम अपग्रेडेशन नहीं किए हैं और डाउनलोड कर लिए हैं, तब हम लोग को अपग्रेडेशन कैसे करना है। जब आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो उस समय जब लास्ट में आप लोग जाएंगे तो कंप्यूटर पर जब आपका जो है सब कुछ एंट्री होगा, या फिर आप जब फाइल जमा करेंगे तो उसी समय सर को बोलेंगे, तो उस समय वै-, वैसे वहाँ पर होता नहीं है, लेकिन जब आप लोग कंप्यूटर के पास जब आपका जो फाइनल जब एंट्री होगा तो उस समय आप लोग बोलेगा कि सर हम अपग्रेडेशन करना चाहते हैं, तो उस समय सिर्फ और सिर्फ उनको अपग्रेडेशन में यस करना होता है। तो जैसे ही वो यस कर देंगे तो आपका जो है अपग्रेडेशन वहाँ से भी हो जाता है। ये टीचर पर डिपेंड करता है कि वो कैसा है। अगर कुछ वैसा रहता है अपना ज़्यादा एटीट्यूड वाला टीचर तो नहीं भी करते हैं, क्योंकि आप लोग तो आप लोग को वही समय मौका मिलता है कि डाउनलोड करते समय करना चाहिए। लेकिन यहाँ भी मौका रहता है, बहुत सारा टीचर कर भी देते हैं, क्योंकि हमें पता है, इसीलिए हम आपको बताए हैं। तो आशा करते हैं आप सभी बच्चे जो है अच्छी तरह से सारा कुछ समझ गए हैं। फिर भी अगर कोई भी आपका जो है प्रश्न है मेरे लिए जो कि आप पूछना चाहते हैं तो आप हमें बिंदास कमेंट करिए, हम आपके लिए सदा जो है अवेलेबल है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।